Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Innova Captab limited की ओर से दिसंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। Sorry guys, actually second quarter का रिजल्ट आउट हो चुका है क्योंकि सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आउट है और स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है, जो कि हम लोग कवर करेंगे, जो कि second quarter half year ended दोनों रिजल्ट आउट है। और यहाँ पर हम लोग पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे, जो कि गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं और नंबर जो है मिलियंस में दिए गए हैं। इनकम है 286 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 234.3 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 243.8 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 256 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 209 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 218.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया। एक्चुअली गाइस सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट है और जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 30 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 24.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 24.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट अगर देखा जाए तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है 22.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 17.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 18.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 4.77 रुपीज का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है कंसोलिडेटेड बेसिस पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देखने को मिला। सिंगल सेगमेंट से रेवेन्यू जनरेट करता है जिसका नाम है ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स। और गाइस ये कंपनी जो है कुछ ही टाइम पहले इसका स्टॉक एक्सचेंज में जो है लिस्टेड हुआ है और यहाँ पे जो कि four hundred forty eight rupees पर इक्विटी शेयर पे जो है यहाँ पे लिस्टेड किया गया है, जो कि देखते हैं यहाँ पर सॉरी जो कि रिसेंटली कंपनी जो है लिस्टेड हुआ है और लगभग यहाँ जो कंपनी जो है 29 दिसंबर को ही जो है लिस्टेड किया है ये स्टॉक एक्सचेंज में। अब हम लोग चलते हैं इस कंपनी के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि इनकम है 213.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 219.4 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 226.8 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन है लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी डाउन देखने को मिला है। देखिए इनकम इस सितंबर क्वार्टर से इस बार ईयर ऑन ईयर में डाउन है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी कंपनी का इनकम डाउन है। एक्सपेंस है 193.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 198 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 204 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस भी डाउन है, ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस डाउन, मतलब गाइस यहाँ पे इनकम डाउन है तो एक्सपेंस भी डाउन है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 20 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 21.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 22.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट 14.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 15.3 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 17 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन है। ईपीएस 3.02 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में डिक्रीज किया। तो गाइस कंसोलिडेटेड कंपनी का रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया, लेकिन स्टैंडअलोन में उतना ही ज़्यादा वीक देखने को मिला क्योंकि कंसोलिडेटेड में इनकम प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज है तो स्टैंडअलोन में इनकम प्रॉफिट दोनों में डिक्रीज किया। और गाइस ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर को ही कंपनी जैसे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हुआ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग डेब्यू किया था ये कंपनी और अब इसका सेकंड क्वार्टर का रिजल्ट पब्लिश किया। थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट पब्लिश नहीं किया, जबकि जनवरी का महीना चल रहा है और थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट अभी आनी है, लेकिन आती है, लेकिन जनवरी के महीने में थर्ड क्वार्टर की ही रिजल्ट आती है, लेकिन अभी सेकंड क्वार्टर का रिजल्ट पब्लिश नहीं किया था, इसलिए सेकंड क्वार्टर का रिजल्ट पहले पब्लिश किया और अब बहुत जल्द कंपनी थर्ड क्वार्टर की रिजल्ट पब्लिश करेगा। मेरे अकॉर्डिंग है या तो इस महीने के लास्ट में, मतलब कि लास्ट मंथ में, या तो फिर नेक्स्ट महीने के स्टार्टिंग में जो है सो इसका रिजल्ट आने का ज़्यादा चांसेस है। तो अब देखना ये है कि थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट कंपनी कैसा पब्लिश करती है, क्योंकि सेकंड क्वार्टर का रिजल्ट उतना अच्छा पब्लिश नहीं किया है। अगर हम कंसोलिडेटेड बेसिस पे के अकॉर्डिंग रिजल्ट देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग है, लेकिन स्टैंड अलोन बेसिस के रिजल्ट बहुत ज़्यादा वीक है, इसलिए कह सकते हैं एवरेज रिजल्ट पेश किया है। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.